भारतीय कप्तान विराट कोहली, जिन्होंने एकदिवसीय मैचों में सबसे तेज 11000 रन बनाने वाले खिलाड़ी बन गए हैं। सचिन तेंदुलकर की तुलना में चौवन पारियाँ कम खेली। कोहली ने आईसीसी वर्ल्ड कप 2019 के दौरान अपनी कप्तानी से सभी को प्रभावित किया है और उनमें से एक पूर्व भारतीय कप्तान दिलीप वेंगसरकर हैं।
अभी मैं तो एस्ट्रोलॉजर नहीं हूँ, मुझे पता नहीं वो कितना आगे निकल जाएगा, आ, लेकिन he is doing extremely well, he is improved in each event, in each innings, और बहुत ही अच्छा कप्तानी कर रहा है। Is a good sign for Indian cricket.
कोहली के रवैये से जीत की भूख और उनके विरोधियों और स्पोर्ट्समैनशिप के प्रति सम्मान उन्हें फैंस और एक्सपर्ट से बहुत सम्मान मिलाता है। विराट कोहली ने स्टीव स्मिथ को उकसाने वाली द ओवल में भीड़ के एक हिस्से को रोक दिया था, जिसे बाद में उनके बचपन के कोच राजकुमार शर्मा सहित कई लोगों ने सराहा।
बहुत बड़ा एक एग्जाम्पल सेट किया है विराट कोहली ने एक स्पोर्ट्समैन स्पिरिट का, कि जिस तरह वहाँ पर चीटिंग हो रही थी, मतलब शाउटिंग हो रही थी, चीटर वीटर बोल रहे थे स्मिथ को, फिर उन्होंने जाके सबको शांत कराया। तो एक बहुत बड़ा एक एग्जाम्पल सेट किया उन्होंने और दिखाया कि कितने बड़े दिल के वो प्लेयर हैं और कितना अच्छा जज्बा रखते हैं वो cricket गेम के लिए। और आई मीन जेंटलमैन गेम जो ये cricket कहलाता है वो इसीलिए शायद कहलाता है, उसका बहुत बड़ा एक एग्जाम्पल पेश किया।
भारत बनाम पाकिस्तान मैच के दौरान कोहली के लिए पाकिस्तान के फैंस ने तालियाँ बजाईं। जब वहाब रियाज के गेंदबाजी कराते वक्त फिसल गए थे तब उनसे पूछा कि क्या वो ठीक हैं। यह सब नहीं था। बाद में पारी के दौरान कोहली का बयालीसवां शतक रुक गया जब उन्हें मोहम्मद आमिर ने विकेटकीपर के हाथों कैच आउट कराया। अंपायर ने अपनी उंगली नहीं उठाई, लेकिन भारतीय कप्तान अंपायर की तरफ बिना देखे चल दिए, यहां तक कि जब रिप्ले में दिखाया कि गेंद और बल्ले के बीच एक बहुत बड़ा गैप था। यह निश्चित रूप से फैंस के लिए एक महान खिलाड़ी से लेकर दिग्गज खिलाड़ी बनने तक का इशारा करता है।